आदरणीय बंधुओं, माताओं व मेरी प्यारी बहनों, राधे राधे। आप सभी का हमारे YouTube channel JeevanKiDhaara पर बहुत बहुत स्वागत है। बंधुओं, आज हम इस वीडियो में भगवान विष्णु व उनकी भक्त बुढ़िया माई की कथा सुनेंगे, जिसे सुनने सुनाने से भगवान श्री हरि की कृपा से मनुष्य जो चाहता है वही पाता है। कथा कहानी सुनने के बाद यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। वीडियो को शेयर व लाइक भी जरूर करें। कथा कहानी के अनुसार एक गांव में एक बुढ़िया माई अपने दो बेटे दो बहुओं के साथ रहती थी। बुढ़िया माई भगवान श्री हरि की परम भक्त थी और भगवान श्री हरि की भी बुढ़िया माई पर अपार कृपा थी। बुढ़िया माई के घर में अन्न धन संतान सुख व किसी चीज की कोई कमी नहीं थी। बेटे बहुएं बुढ़िया माई का पूरा मान सम्मान करते, पोते पोतियां बुढ़िया माई से बहुत प्यार करते और बुढ़िया माई सब सुखों को भोगते हुए अपना पूरा समय श्री हरि की पूजा में व्यतीत करती। एक दिन उसके छोटे बेटे ने कहा, माँ तुम भगवान श्री हरि की बहुत पूजा करती हो और भगवान की भी हम पर अपार कृपा है। हमारे घर में किसी वस्तु की कोई कमी नहीं है, फिर तुम भगवान की इतनी भक्ति क्यों करती हो, इतना पूजा पाठ क्यों करती हो? बुढ़िया माई ने कहा, बेटा उस प्रभु की कृपा से सब कुछ है मेरे पास, बस अब तो एक ही इच्छा है कि भगवान श्री हरि के दर्शन हो जाएं और ये देह छूट जाए। माँ की बातें सुनकर उसका बेटा हंसने लगा और कहा, माँ भगवान ऐसे थोड़े ही मिलते हैं, उनको पाने के लिए तो घर बार छोड़कर जंगलों में जाना पड़ता है, साधु संतों का संग करना पड़ता है, वन वन घूमना पड़ता है, तब कहीं जाकर भगवान के दर्शन होते हैं, ऐसे नहीं होते। बेटे की कही बातों का बुढ़िया माई के मन पर ऐसा प्रभाव पड़ा कि बुढ़िया माई ने अगले दिन ही घर बार छोड़ दिया। बुढ़िया माई सुबह सवेरे उठी, स्नान ध्यान किया और बिना किसी को कुछ कहे घर से निकल पड़ी। भगवान का भजन करती जा रही है और चलती जा रही है। चलते चलते उसे रास्ते में एक और बुढ़िया माई मिल गई। उसने पूछा, बहन भगवान का भजन करते हुए कहाँ जा रही हो?
पहली बुढ़िया माई ने कहा, भगवान श्री हरि का दर्शन करने जा रही हूँ। दूसरी बुढ़िया माई कहने लगी, अच्छा मंदिर जा रही हो। उसने कहा, मंदिर नहीं, मैं साक्षात प्रभु के दर्शन को जा रही हूँ। दूसरी बुढ़िया माई ने कहा, मैं भी चलूँ तुम्हारे साथ। वह कहने लगी, चलो। अब दोनों बुढ़िया माई भगवान का भजन गाती जाएं और चलती जाएं। कुछ दूर चलने पर उन्हें एक और बुढ़िया माई मिल गई। उसने भी वही प्रश्न किया। उन दोनों ने कहा, हम भगवान श्री हरि से मिलने जा रही हैं। वह कहने लगी, मैं भी चलूं तुम्हारे साथ। और यह कहकर तीसरी बुढ़िया माई भी उनके साथ चल दी। अब तीनों श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेव का भजन करती जा रही हैं और चलती जा रही हैं। भगवान नारायण बैकुंठ में बैठे तीनों को देख रहे हैं कि मीरा भजन कर रही हैं और मुझसे मिलना चाहती हैं, मेरा दर्शन पाना चाहती हैं। चलो इनकी परीक्षा ली जाए कि ये सच में मेरा दर्शन चाहती भी हैं कि नहीं। परीक्षा लेने के लिए भगवान ने सोने की मोहरों से भरी थैली गिरा दी। पहली बुढ़िया माई भजन करती हुई आगे निकल गई, उसने देखा तक नहीं। दूसरी बुढ़िया माई भी अपने ध्यान में मगन थी, उसकी भी नज़र थैली पर नहीं गई। तीसरी बुढ़िया माई का पाँव मोहरों पर पड़ गया। उसने उठाकर देखा तो सोने की मोहरें। उसने मोहरें उठाई और कहा, मुझे तो भगवान ने धन दे दिया और बिना उन्हें कुछ कहे वह अपने घर को वापस चल पड़ी। भगवान ये लीला देखकर मंद मंद मुस्कुरा रहे थे। अब कुछ दूर चलने पर भगवान श्री हरि ने सोने की ईंट गिरा दी। पहली बुढ़िया माई को ठोकर लगी, लेकिन उसने ध्यान नहीं दिया, आगे निकल गई। दूसरी बुढ़िया माई को ईंट से ठोकर लगी तो उसने देखा ये तो ईंट है और वो भी सोने की। उसने भी ईंट उठाई और वापस घर को हो ली। उसने कहा, क्या वन वन फिरना, भगवान ने धन दे दिया है, अब घर जाकर आराम से बेटों पोतों के साथ रहूंगी। अब पहली बुढ़िया माई भगवान का भजन करती जा रही है और चलती जा रही है। बार बार भगवान को पुकार कर दर्शन की प्रार्थना कर रही है।
अब की बार भगवान श्री नारायण ने हीरे मोती के ढेर पर बुढ़िया माई को गिरा दिया। बुढ़िया माई ने देखा हीरे मोती पड़े हैं, लेकिन उसके मन में कण भर भी लालच न आया। उसने कहा, प्रभु बहुत सस्ते में पीछा छुड़ाना चाहते हो। ऐसा कहकर जय श्री नारायण जय श्री हरि कहते हुए वह चल पड़ी। भगवान ने बहुत आंधी वर्षा तूफान बरसाया, परंतु बुढ़िया माई अपने प्रण से टस से मस ना हुई, बेसुध हो गई, लेकिन चलती रही। उधर भगवान ने सोचा, मेरी ये भक्त सच्ची लगन लेकर घर से निकली है, यदि मेरे दर्शन के बिना इसने देह छोड़ दी तो मेरा भी आसन डोल जाएगा। तब भगवान श्री हरि बुढ़िया माई के सामने प्रकट हुए, बुढ़िया माई को दर्शन दिए और कहा, मांग बुढ़िया माई क्या मांगती है? बुढ़िया माई ने कहा, प्रभु आखिरी इच्छा आपके दर्शनों की थी, आपने दर्शन देकर मेरा जीवन सफल कर दिया। ऐसा कहते हुए बुढ़िया माई भगवान के चरणों में गिर गई और भगवान के चरणों की रज मिलते ही बुढ़िया माई की देह से प्राण छूट गई। बैकुंठ लोक से अति सुंदर विमान उतरा। भगवान श्री हरि ने स्वयं अपने साथ बुढ़िया माई को बिठाया और बैकुंठ लोक को ले गई। बुढ़िया माई की सच्ची भक्ति और लगन ने बुढ़िया माई को श्री हरि के दर्शन व बैकुंठ लोक दिलाया और वह दोनों बुढ़िया माई मृत्यु के पश्चात जब धर्मराज की अदालत में पहुंची तो धन के लालच में भक्ति छोड़ने और बिना बताए वापस घर लौटने की सजा के रूप में दोनों को नरक भेजा गया। हे भगवान श्री हरि, जैसी कृपा आपने पहली बुढ़िया माई पर की वैसी सब पर करना। इस कथा कहानी को सुनने वाले सुनाने वाले सब पर अपनी कृपा बरसाना। जिसके मन की जो इच्छा हो उसे पूर्ण करना। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।